Of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है NVS Navodaya Vidyalaya समिति की तरफ से 1900 प्लस पदों पर भर्ती निकलती है, जिसकी एग्ज़ाम चल रही हैं। तो आज है 9 मार्च 2022, जिसका फर्स्ट शिफ्ट का अभी अभी एग्ज़ाम छूटा है। तो स्टूडेंट्स के द्वारा व्हाट्सएप पर मेरे को क्वेश्चन भेजे गए थे कि सर इस इस टाइप के क्वेश्चन आज आए हैं और सभी क्वेश्चंस को मैं आपको कराने वाला हूं। अगर आपको भी कोई क्वेश्चन याद है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उसे भी डिस्कस कर लेंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं हिंदी, जीके, इंग्लिश, कंप्यूटर और कुछ मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस को भी। सभी प्रश्नों को हम करने वाले हैं। अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं NVS की नॉन टीचिंग वेरियस पोस्ट की, तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फिर से बार बार बोलूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ NVS के कैंडिडेट के लिए ही बनाया गया है। NVS के कैंडिडेट यहाँ से कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। सुबह सुबह मैंने आज एक वीडियो भी डाली थी कंप्यूटर के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से पाँच छः क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट फंस जाएंगे, मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन हैं। क्लियर है? तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। अपने सभी साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सो गाइस, सबसे पहले तो हम स्टार्टिंग करते हैं कहाँ से, जीके से। जीके के क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पहला क्वेश्चन मैं थोड़ा सा इसको हाईलाइट कर देता हूं ताकि आप लोग पढ़ पाएँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल का सबसे छोटा बौना ग्रह कौन सा है? तो विकल्प के अनुसार अगर हम बात करें तो सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह जो था वो आपका सेरेस था। हाइजिया सौरमंडल का सबसे छोटा बौना ग्रह है, जैसा कि शोधकर्ताओं ने नेचर एस्ट्रोनॉमी में रिपोर्ट किया है, जिसने केयर्स से स्थिति ली है, जिसका व्यास 950 किलोमीटर है। प्लूटो सबसे बड़ा बौना ग्रह है, जिसका व्यास 2400 किलोमीटर है। तो प्लूटो कैसा है? सबसे बड़ा बौना ग्रह है। और बात करें सबसे छोटा तो ये है सेरेस। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या है? प्लासी की लड़ाई सिराजुद्दौला ने किसको हराया था? किस किसने धोखा दिया था? प्लासी की लड़ाई में सिराजुद्दौला को किसने धोखा दिया था? तो प्लासी की लड़ाई की अगर बात करें दोस्तों तो ये कब हुई थी? कब हुई थी? सत्रह सौ सत्तावन में। क्लियर है? तो सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई हुई थी और प्लासी की लड़ाई में मीर जाफर ने सिराजुद्दौला को धोखा दिया था। सिराजुद्दौला ने अपने नाना अलीवर्दी खान को 23 साल की उम्र में अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर में बंगाल के नवाब के रूप में उत्तराधिकारी बनाया। नवाब की सेना के सेनापति मीर जाफर द्वारा धोखा दिया गया। सिराज 23 जून उन्नीस सौ सत्तावन प्लासी की लड़ाई को हार गया था। क्लियर है फ्रेंड्स? तो इस क्वेश्चन को जरूर याद रखिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहने वाला है। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नदियों से संबंधित प्रश्न है, अरुण और वरुण नदियाँ किस नदी की सहायक नदी हैं? अरुण और वरुण नदियाँ किस नदी की सहायक नदी हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कोसी नदी की। कोसी नदी को क्या कहा जाता है? बिहार का शोक भी कहते हैं। क्या कहते हैं साथियों? बिहार का शोक भी कहते हैं, क्योंकि अपने मार्ग को बदलने के लिए जानी जाती है। अरुण और वरुण नदियाँ किसकी सहायक नदी हैं? तो कोसी नदी की सहायक नदी हैं। वरुण नदी अरुण नदी की सहायक नदी है और नेपाल में कोसी नदी प्रणाली का हिस्सा है। क्लियर है फ्रेंड्स? अब देखिए चंद्रयान से क्वेश्चन आया है तो बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है। चंद्रयान सेकंड टू के दौरान मिशन निदेशक कौन था? तो ये थे ऋतु करिधल। बनीता और उनकी टीम चंद्रयान टू पर सभी प्रणालियों के लिए जिम्मेदार थी, जिसका लैंडर सेवन सात मार्च सात सितंबर को चंद्रमा पर नरम भूमि में विफल रहा, सॉफ्ट लैंडिंग में, जबकि ऋतु जिसकी टीम मिशन के लिए जिम्मेदार थी चंद्रयान थ्री के लिए एमडी बनी रही। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर भारत में बने मंदिर किस शैली में बने हुए हैं? देखिए भारत की बात करें तो भारत का अगर हम ऐसे देखें तो नीचे वाला जो हिस्सा है, ये जो मंदिर हैं इनको बोलते हैं द्रविड़ शैली के मंदिर। कौन से हैं? द्रविड़ शैली के मंदिर। ऊपर वाले जो मंदिर हैं वो हैं नागर शैली के मंदिर। कैसे हैं? नागर शैली के मंदिर। तो उत्तर भारत के जो मंदिर हैं वो किस शैली के हैं दोस्तों? नागर शैली के मंदिर हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। जल का आणविक द्रव्यमान क्या है? देखिए जल की बात करें तो जल का सूत्र क्या होता है? एच टू ओ। इसका आणविक द्रव्यमान जो होता है वो 18.0152 ग्राम प्रति मोल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 में पिछड़ा वर्ग के राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष कौन थे, मतलब कौन बने? तो ये थे doctor Bhagwan Lal Sahni. Next question है, आवर साड़ी से एक प्रश्न पूछा गया है, तो अब किस टाइप का प्रश्न पूछा गया था ये तो अब आपको बताना होगा। वैसे यहाँ तक मेंडलीफ पर या फिर आवर साड़ी में अब आपको क्वेश्चन के हिसाब से पता चलेगा। नेक्स्ट है दोस्तों, कौन सा रंग मेल नहीं खाता है? तो उसमें U N E P United Nations Environment Programme, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? जिनेवा के अंदर है। तो इस टाइप का कुछ क्वेश्चन होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, क्वेश्चन को मैं थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ। क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा अकशेरुकीय है? तो जो ऑर्थोपेडा होता है वो क्या होता है? अकशेरुकीय होता है। ओके, अकशेरुकी जानवर ऐसे जानवर होते हैं जो न के जन्मदा न तो जन्मदाता से प्राप्त एक कशेरुक स्तंभ का मालिक होते हैं, न ही विकसित होते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? तो ये थे जीके के क्वेश्चन। चलिए अब हिंदी की तरफ चलते हैं। सो गाइज अब आ चुके हैं हम हिंदी के क्वेश्चंस पर। हिंदी का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा काटना का तत्सम है? लगाइए आप लोग अपना जवाब। काटना का कर्ता, काटना का तत्सम क्या होता है? देखिए एक दो वर्ड होते हैं, एक होता है तत्सम और एक होता है तद्भव। क्लियर है? तत्सम शब्द ऐसे शब्द होते हैं जो संस्कृत के शब्द होते हैं। क्या होते हैं? संस्कृत के शब्द होते हैं। तद्भव क्या होते हैं? ऐसे शब्द जो संस्कृत से आए हैं और रूप बदलकर चल रहे हैं, मतलब रूप बदल बदला हुआ है, संस्कृत से लिए गए हैं, तो उनको क्या बोलेंगे हम? तद्भव बोलेंगे। तो काटना एक तद्भव शब्द है, इसका तद् तत्सम क्या होगा? कटन, कंटित, कर्तन, कट्टित। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कर्तन, इसका सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है साथियों, और मैं अब कलर चेंज कर देता हूँ। कलर चेंज करके हो गया आपका दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। लगाइए भाई आंसर, दयानंद में कौन सी संधि होगी? कौन कौन बता पाएगा देखते हैं। देखिए वर्ड क्या है आपका? दयानंद, दयानंद, क्लियर है। आप इसको अगर संधि विच्छेद करोगे तो ये होगा दया प्लस नंद, ऐसे ही तो होगा भाई। अब बीच वाला वर्ड देखिए, सीधी सीधी ट्रिक समझ लीजिए। अगर हलंत की बात करें, जैसे उच्चिष्ट बोले, उच्चिष्ट, तो आप क्या बोलोगे? उत प्लस चिष्ट वगैरह। तो हलंत की बात करेगा तो आप क्या करोगे? व्यंजन संधि, तो ये तो हो नहीं सकता। यारा लब अगर बीच में आते हैं तो वहाँ पर आपका यण संधि होता है, लेकिन आधे टूटे हुए होने चाहिए एक तरीके से, ममत जैसे आप बोलते हो टूटे हुए, बंधुत्व, इस तरीके, मतलब अलग ही टाइप से। क्लियर? तो ये तो होगा नहीं। बात करें गुण संधि की, अगर सिंगल मात्रा ऊपर होती है तो गुण संधि की बात करते हैं, तो ये भी नहीं होगा। डबल मात्रा होती है वृद्धि संधि बोलते हैं, ये भी नहीं होगा, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन कौन सा बचा? B option is the right answer. आपका दयानंद में जो प्रयुक्त संधि का नाम है वो क्या है दोस्तों? दीर्घ संधि है। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, क्वेश्चन को थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं ताकि आप लोग पढ़ पाओ और आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन का आंसर बताइए। दीठी, दीठी, इसका क्या पूछा है आपसे? तत्सम पूछा है। क्या पूछा है? तत्सम पूछा है। वही तत्सम, देखिए दृष्टि, लेकिन द्र में देखें तो ये वाली र लग रही है, गलत है। दृष्टि नहीं होगा, दृष्टि नहीं होगा, धष्टि ये होगा। ऐसे बोल सकते हैं इसको आप, ऐसे बोल सकते हैं दृष्टि, दीठी दृष्टि। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन को थोड़ा सा ढंग से पढ़िएगा, आप लोग आंसर लगाने में कंफ्यूज, अपने आप को कंफ्यूज ना करें भाई, लगाइए। अभी देखिए बहुत सारे स्टूडेंट तो ऐसे हैं उन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। यार कितना आपसे बोलूं बस, मतलब NVS की तैयारी कर रहे हो, नवोदय विद्यालय समिति की तैयारी कर रहे हो, सीरियस कैंडिडेट बन जाओ अब तो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। निम्नलिखित में से परिमाण बोधक विशेषण है। परिमाण यानी कि परिमाण, रिजल्टेंट वैल्यू की बात करें, विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, क्या कहलाते हैं? विशेषण कहलाते हैं। भूख लोग, भूखे लोग, इसमें परिमाण की बात कहाँ है? नहीं होगा। सूनी धरती, दूती धरती जो है सूनी है, नहीं होगा। सूखे पेड़, पेड़ की विशेषता सूखा है, नहीं होगा। गुण है इसका, धरती सूनी है, गुण है, लोग भूखे हैं, गुण है, तो क्या होगा? कम आमदनी, कम, ज़्यादा, कुछ, ये एक तरीके से बताते हैं, परिमाण को बताते हैं। तो option number D is the right answer. Clear है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाइए इसका आंसर। पल पल में कौन सा समास है? पल पल में कौन सा समास है? बहुत सारे स्टूडेंट तो सोच रहे हैं भाई क्या लगाएं आप, लगाओ भैया आंसर, आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पता चल जाएगा क्या आपने पढ़ा है। पल पल में कौन सा समास है? देखिए सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर से बोल रहा हूँ, आप भूल जाते हो ना, बहुत सारे स्टूडेंट नए आते हैं वो बीच में देखते हैं तो भूल जाते हैं, कर लीजिए भाई। पल पल, देखिए आपसे पूछे रातों रात, रातों रात, दिनों दिन, दिनों दिन, इस तरीके से जब भी पूछता है तो आप क्या लगाओगे? ना तो तत्पुरुष लगाओगे, ना कर्मधारय लगाओगे, ना बहुव्रीहि बताओगे, आप क्या लगाओगे? अव्ययी भाव समास लगाओगे। जब उपसर्ग आए तो आप क्या लगाते हो? अव्ययी भाव। अगर रिपीटेशन होता है पल पल दिन दिन, इस तरीके से रिपीटेशन होता है तो आप क्या लगाओगे? अव्ययी भाव समास। तत्पुरुष समास में क्या होता है? किसी की एक तरीके से आ, उत्तर पद प्रधान हो, यहाँ पे क्या होगा? उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद भी क्या आपका हो, उसकी विशेषता बता रहा हूँ। बहुव्रीहि समास में न उत्तर पद न पूर्व पद, दो कोई तीसरा ही अर्थ निकले तो वो होता है आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, लगाइए राइट आंसर। दीर्घ संधि का उदाहरण कौन कौन बताएगा देखते हैं। ये तो भाई क्वेश्चन देखने लायक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन आ गया अब तो। आप में से बहुत लोग गलत करने वाले हैं, मुझे पता है। दीर्घ संधि सही जो भी कर दें वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और जो ना करें वो भी कर दें। देवर्षि, देवर्षि, देवर्षि में कौन सी दीर्घ संधि होगी? ना जीना। गणेश ना जीना, यद्यपि ना जीना। पत्रालय, पत्रा, पत्र प्लस आलय, क्या होगा? पत्र प्लस आलय। जब भी बीच वाला वर्ड आ का आ जाए तो समझ जाओ दीर्घ संधि होगी। अभी अभी कॉन्सेप्ट बताया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है, आप लोग राइट आंसर तो लगाएंगे ही लगाएंगे, लगा दीजिए भाई। हाँ, पर एक चीज़ तुम लोग भूल गए, फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। चलिए, विलोम शब्द की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है? इसमें तो आंसर ही दे रखा है भाई हम लोगों ने। चलिए कोई बात नहीं। स्वल्पायु का चिरायु, सही है। संकीर्ण विस्तीर्ण, संकीर्ण छोटा करना, विस्तीर्ण बड़ा करना सही है। सदाशय महाशय, महाशय नहीं होता जी, इसका होता है दुराशय। क्या होता है? दुराशय। सदाशय क्या क्या होता है? दुराशय होता है। सुमति का कुमत, जहाँ सुमति वहाँ कुमति निधाना, ऐसे आपने पढ़ा भी होगा। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, उद्घाटन में विलोम शब्द बताइए। उद्घाटन का विलोम क्या होगा? उद्घाटन बोलें या उद्घाटन बोलें? चलिए मैं उद्घाटन बोल देता हूँ, आप लोग इससे लगा दोगे इसका आंसर। अब मुझे पक्का पता चल गया तो आप लोग आंसर लगाने वाले हो। उद्घाटन का विलोम शब्द, सब्सक्राइब कर लो भाई। देखिए उद्घाटन का मतलब क्या होता है? एक तरीके से प्रारंभ कर देना किसी चीज़ को, ठीक। तो प्रसारण ना जीना, गुप्त ना जीना, समर्पित ना जीना, समापन किसी का मतलब लास्ट कर देना, अंत कर देना। तो प्रारंभ, अंत, उद्घाटन, समापन। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, क्वेश्चन क्या है? जो छाती के बल गमन करता है वाक्यांश के लिए एक शब्द है। जो छाती के बल गमन करता है वाक्यांश के लिए एक शब्द है। लगाइए राइट आंसर, कौन कौन लगा पाएगा देखते हैं। सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। भूचर, उदचर, उरग, अचल। जो छाती के बल गमन करता है उसे बोलते हैं उरग। क्या बोलते हैं दोस्तों? उरग कहते हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग आंसर लगाइए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवा सत्कार से आदर बढ़ता है, इस वाक्य में कारक है। सेवा सत्कार से आदर बढ़ता है, बताइए भाई। देखिए सेवा सत्कार से कर्ता ने कर्म को करण से, इसको याद रखिए, कर्ता ने कर्म को करण से, तो करण, करण का मतलब साधन का प्रयोग करे, कोई साधन का प्रयोग, तो यहाँ साधन क्या हो जाएगा? सत्कार साधन हो गया, क्योंकि सत्कार की वजह से ही तो आदर बढ़ता है, तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर? करण कारक हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? करण कारक हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं अपने आप वस्त्र साफ कर लेता हूँ, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? लगाइए राइट आंसर। देखिए स्वयं की बात करें, अपने आप की बात करें, खुद की बात करें तो आप क्या लगाते हो? प्रश्नवाचक नाजीना, निश्चयवाचक नाजीना, संबंधवाचक नाजीना। आप क्या लगाओगे? निजवाचक का प्रयोग करोगे। क्लियर है फ्रेंड्स? चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए भाई। सो गाइस अब आ चुके हैं हम क्वेश्चन इंग्लिश के क्वेश्चंस पर, देख लेते हैं क्या है। Identify the correct choice. English के जो भी क्वेश्चंस हैं, अगर आपको पता है कोई भी क्वेश्चन तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। Identify the correct choice.
Fill in the blank बनना है, he has purchased a bag of. अब ऑप्शन हैं F L double O R, F L O U R, F L O W E R, F L A U R, ये तो होगा ही नहीं, कुछ भी नहीं। देखिए he purchased a bag of flower, फूलों का उसने एक बैग खरीद लिया ना जी ना। F L double O R floor होता है आ, आपका फर्श वगैरह, फर्श खरीदेगा बैग में ना जी ना। F L O U R flour होता है आपका आटा, उसने एक आटे से भरा हुआ बैग खरीद लिया, एक आटे का बैग खरीद लिया, ये राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए लगाइए भाई right answer. Identify the synonym the given word. Zest word है G Z E S T, zest का मतलब होता है उत्साह, उत्साह, तो प्लेजर माने खुशी, उत्साह, डिस्टेट घृणा, फ्लॉप, फ्लॉप ही हो गया, एनसर्कल ना, एनसर्कल भी नहीं होगा, फ्लॉप भी नहीं होगा, डिस्टेट घृणा भी नहीं होगा, प्लेजर आपका आ, खुश, उत्साह, खुशी, उत्साह, ये होगा आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। क्लियर है फ्रेंड्स? तो आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को लगाइए भाई, चलिए लगाइए भाई right answer. Fill in the blank with the suitable conjunction. कौन सा कंजक्शन आएगा जो कि सूटेबल है? तो कंजक्शन देखते हैं, ये है he will never pass, वह कभी भी पास नहीं होगा। However, whatever, never, whenever, तो नेवर तो नहीं आएगा, वेन एवर प्रश्न नहीं कर रहा है, what ever नहीं होगा, हाउएवर, हाउएवर जब तक ही हार्ड ही मे ट्राई, जब तक वह कठिन परिश्रम नहीं करेगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट, इंग्लिश के क्वेश्चन बहुत क्वेश्चन है भाई, अच्छे खासे क्वेश्चन है, आसान है वैसे। From an adjective from the given word, adjective क्या होगा? गोल्ड का एडजेक्टिव बताइए। गोल्ड का द गोल्ड, ना जीना, गोल्डर ये तो हमने कभी नहीं पढ़ा, गोल्डेस्ट सुपरलेटिव डिग्री थोड़ी होगी, एडजेक्टिव पूछा है तो गोल्डन हो जाएगा। क्लियर है? Next question, give the question क्या है, give the plural of the given word. Plural बताइए हीरो का, हीरोइन आपसे जेंडर थोड़ी पूछा था तो आप फेमिनिन जेंडर बना रहे हो। हीरोज ओ एस नहीं आता, हीरोज आई ई एस नहीं आता, हीरोज यस ई एस आता है, ओ आता है तो ई एस आता है, तो यानी कि डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन क्या है पढ़ लेते हैं। Fill in the blank with the suitable word, तो सूटेबल वर्ड बताइए। वार्किंग डॉग्स, भौंकने वाले कुत्ते क्या होते हैं? रेगुलरली बाइट ना जीना, रेयरली बाइट ना जीना, फ्रिक्वेंटली बाइट बार बार काटते हैं ना जीना, सेल्डम बाइट कभी कभार काटते हैं। भौंकने वाले कुत्ते क्या करते हैं? कभी कभार काटते हैं। तो option number C is the right answer of this question. Clear है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सो गाइज अब आ चुके हैं हम कंप्यूटर के क्वेश्चंस पर। कंप्यूटर के क्वेश्चंस देख लेते हैं, जो भी क्वेश्चंस देखे हैं। पहला क्वेश्चन है where are the C P U and memory located.
सीपीयू और मेमोरी कहाँ पर स्थित होते हैं? तो ये होते हैं आपके मदरबोर्ड के अंदर। बात करें सीपीयू की तो सीपीयू की फुल फॉर्म होती है central processing unit. Next question है B I O S is stored. B I O S कहाँ पर स्टोर किया जाता है? तो ये फ्लैश मेमोरी चिप के अंदर स्टोर किया जाता है क्या? B I O S. Next है I P address version four is in which format? तो ये होता है थर्टी टू बिट्स के अंदर। नेक्स्ट है दोस्तों, who was the founder of Bluetooth? Bluetooth के फाउंडर कौन हैं? बहुत ही ज़बरदस्त सवाल है भाई, लगाइए आंसर। सब्सक्राइब नहीं किया आप लोगों ने, कर लीजिए भाई। Who was the founder of Bluetooth? तो ये हैं एरिक्सन। एरिक्सन जो है वो आपका फाउंडर हैं किसके? ब्लूटूथ के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what kind of operation can a computer carry out? एक कंप्यूटर जो होता है वो किस प्रकार के ऑपरेशन को कैरी करता है? तो ये करता है अर्थमेटिक एंड लॉजिकल। कैसा? अर्थमेटिकल एंड लॉजिकल जो आपका ऑपरेशंस होते हैं उनको कंप्यूटर क्या करता है? कैरी आउट करता है। नेक्स्ट है, modern computers follows a generalized set of instructions to perform any function. What are these instructions better known as? तो इनको बोलते हैं प्रोग्राम्स। नेक्स्ट है, when were the first digital electronic calculate, calculating machine developed? तो ड्यूरिंग वर्ल्ड वार सेकेंड है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है दोस्तों, which of the following is a processing unit of the computer? तो सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो होती है वो आपकी प्रोसेसिंग यूनिट होती है कंप्यूटर की। नेक्स्ट है दोस्तों, सब्सक्राइब नहीं किया भाई, कर लीजिए। Which part of the computer carries out the arithmetic and logical operation processing element? तो इसका आंसर तो नहीं दे रखा है, तो इसका आंसर है प्रोसेसिंग एलिमेंट। नेक्स्ट है दोस्तों, आप इनको which of the following are part of logical operation and the of the computer? तो इसे बोलते हैं greater than. Which of the following comprises the input device? तो कीबोर्ड माउस होते हैं। Which of the following device comprises output unit? तो विजुअल डिस्प्ले यूनिट जिसको वीडियो के नाम से जाना जाता है। और which of the following lies within the CPU? तो प्राइमरी मेमोरी होती है। और लास्ट है इसका, which of the following comprises the software component of the computer of a computer? तो इसे बोलते हैं हम प्रोग्राम्स। क्लियर है फ्रेंड्स? अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट ने तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, भाई साहब किसका इंतजार कर रहे हो, कर लीजिए। सो गाइज, कुछ क्वेश्चंस स्टूडेंट्स के द्वारा मैथ्स के भी भेजे गए हैं, उनको भी देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चंस हैं। मैथ के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। क्लियर है? अब बोलोगे हर किस किस के लिए करें भाई, बस कर लीजिए आप लोग, फ़ायदा हो जाएगा आपको, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा तो बाकी की सारी की सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। क्वेश्चन दे रखा है, यदि square root of one plus twenty five upon one forty four equal to one plus x upon twelve हो तो एक्स का मान बताइए। देखिए स्क्वायर रूट ऑफ, अगर हम यहाँ पर एलसीएम ले लेते हैं वन फोर्टी फोर, तो ये हो जाएगा आपका one forty four plus twenty five equal to, यहाँ से अगर हम करेंगे तो बारह प्लस एक्स बटा बारह, क्लियर है? इसको सॉल्व करेंगे ऊपर ले जाकर तो ये हो जाएगा अपॉन में तो बारह हो जाएगा, एक सौ चवालीस और पच्चीस हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर का तेरह बाहर निकलेगा, बारह प्लस एक्स अपॉन बारह, बारह से बारह कैंसिल आउट, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी तेरह माइनस बारह यानी कि एक आपका राइट आंसर हो जाएगा। किसी ऑप्शन में दे रखा है कि नहीं भाई? तो option number A is the right answer. Clear friends? माफ़ कीजिएगा, थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, चलिए सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, लगाइए राइट आंसर भाई। कौन कौन देखते हैं, कौन कौन लगा पाता है। नीचे दिए गए प्रश्न चिन्ह में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, इसका राइट आंसर सभी लोग लगाएंगे। क्लियर है भाई? चलिए square root of three twenty four upon square root of forty nine multiple square root of six seven six upon square root of one six nine multiply by one twenty six upon square root of eighty one. क्या होगा? देखिए तीन सौ चौबीस होता है अठारह का स्क्वायर, तो अठारह निकलेगा, उनचास का सात निकलेगा, छः सौ छिहत्तर का छब्बीस निकलेगा, एक सौ उनहत्तर का तेरह निकलेगा, एक सौ छब्बीस और बटे इक्यासी का नौ निकलेगा। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करेंगे तो तेरह दूनी छब्बीस ये निपटा, क्लियर है भाई। नौ दूनी अठारह ये निपटा, सात से एक सौ छब्बीस कट जाए तो मज़ा आ जाए, सात एकन सात, सात आठ छप्पन कट गया, दो दूनी चार, चार का गुणा कर लीजिए अठारह से, तो अठारह चौके कितना हो जाएगा बहत्तर। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? Second option is the right answer. तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही जवाब होगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, square root of this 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 square root square root ही चल रहा है भाई। देखिए यहाँ से मैं इसको इसको ये इसी में सॉल्व करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो को शेयर करना होगा, वीडियो को लाइक तो करना ही करना है, वो तो आपका जन्मसिद्ध अधिकार है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखिए फोर्टी सेवन, फोर्टी नाइन को जब हम निकालेंगे तो सेवन होगा, ट्वेंटी नाइन और सेवन क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का क्या निकलेगा सिक्स, नाइनटीन और सिक्स क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का क्या निकलेगा फाइव, क्लियर है। फाइव और इलेवन क्या हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन का क्या निकलेगा फोर, फोर और फाइव कितना हो जाएगा square root of nine, nine का क्या निकलेगा थ्री। तो option number D is the right answer, three आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, परसेंटेज का क्वेश्चन है भाई, लगाइए इसका राइट आंसर, लगाइए सभी लोग आंसर। देखिए दो क्विंटल टू पॉइंट फाइव के जी का कितना प्रतिशत है? दो क्विंटल, दो क्विंटल क्विंटल टू पॉइंट फाइव के जी का कितना प्रतिशत है? हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए अभी तो होगा नहीं, लेकिन तो हम क्या करेंगे इसके लिए, दो क्विंटल का मतलब एक क्विंटल में कितना होता है सौ किलो, दो क्विंटल में दो सौ kilo upon two point five K G into hundred percent solve करने के लिए पॉइंट हटाओ जीरो बढ़ाओ एक हज़ार हो गया। पच्चीस से काटेंगे, पच्चीस चौका सौ, आठ बार जाएगा, आठ का एक हज़ार से गुणा करेंगे तो आठ हज़ार परसेंट हो जाएगा दोस्तों। तो आठ हज़ार परसेंट किसी में दे रखा है? अरे कहाँ भाग रहे हो भाई, आठ हज़ार परसेंट। तो ऑप्शन नंबर सी में आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को बहुत सारे स्टूडेंट ने सब्सक्राइब नहीं किया होगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और हाँ यार शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.